A very good morning everyone, welcome to my channel Darsraj basic topic. ठीक है, आप लोगों को लगता होगा कि मैंने अपने चैनल का नेम दर्शराज क्यों डाला, ठीक है, कि इतना टिपिकल नेम क्यों डाला, ठीक है। दर्श मेरे जो बाबा हैं उनका नाम है दर्शन सिंह, ठीक है, और राज मेरे जो डैड हैं उनका नाम है राजेश, ठीक है। और बेसिक टॉपिक मतलब इस चैनल पे मतलब कोई भी बेसिक चीज़ें होती हैं वो मैं डिस्कस करती हूँ, इसलिए मैंने बेसिक टॉपिक डाला, ठीक है। अब हम चलते हैं कि गवर्नर जनरल जो थे बंगाल के उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है। पहले क्या था कि इंडिया में राजे रजवाड़े रहा करते थे, ठीक है, मतलब राजे सबसे पहले वो देखो मिडिवल इंडिया एंशिएंट की नहीं बात करते हैं, मिडिवल की करते हैं कि मुस्लिम रूल चला, सल्तनत पहले चला, फिर मुगल्स का चला, फिर उसके बाद क्या हुआ कि मुग़ल जब डिक्लाइन करने लगे तो मराठा और मैसूर वगैरह उभर के नई ताकत आने लगी। लोगों को लग रहा था कि जो मुगल्स थे वही जगह मराठा ले पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो इसका क्या हुआ कि जो ब्रिटिश अंग्रेज़ वाले लोग थे, इंग्लिश लोग, वो लोग यहाँ पे क्या करने आए, व्यापार करने आए। क्या करने आए, अंग्रेज़ लोग इंडिया में व्यापार करने आए और वो अपने साथ क्या आर्मी भी लाए, क्या आर्मी भी लाए, वो व्यापार करने लाए आए थे और आर्मी भी लाए। अब इंडिया में उन्होंने क्या देखा कि लोग आपस में बहुत लड़ते झगड़ते हैं, तो उन्होंने क्या कहा कि आए, ठीक है। तो फिर उन लोगों को क्या लगा, उन लोगों को ये लगा कि वो जो लाए हैं, जो फोर्सेस लाए हैं अपने साथ, उनका कोई यूज़ ही नहीं हो रहा। उनको उनको पेमेंट भी देनी पड़ रही थी इंग्लिश लोगों को जो अपने साथ फोर्स लाए थे। फोर्सेस इसलिए लाए थे कि मतलब शायद किसी से झगड़ा हो तो मतलब ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, अभी हम ही दूसरे देश में जाएंगे तो अपनी प्रोटेक्शन के लिए कुछ लेके चलते हैं ना, तो वैसे ही तब उन्होंने देखा कि इंडिया के लोग आपस में ही लड़ रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, अंग्रेज़ों ने अपनी किसी भी राजा को अपनी फोर्स रेंट पे, किराए पे देनी शुरू कर दी कि मतलब दो राजाओं की लड़ाई हो रही है तो एक ने अंग्रेज़ों की जो थी टुकड़ी उसको किराए पे ले लिया और लड़ाई की। जिस साइड अंग्रेज़ों की टीम चली जाती थी वो साइड जीत जाती थी। तो क्या हुआ कि इससे कि अंग्रेज़ों ने कई जिसको सपोर्ट करते थे उसको जिताते गए और फिर उसको इन्होंने क्या कहा कि हम लोग इतने स्ट्रांग हैं तो हम लोग खुद हरा सकते हैं इन लोगों को, डायरेक्ट वॉर पे आते। फिर उन्होंने क्या किया कि खुद डायरेक्ट वॉर पे आ गए, जैसे कि जो बैटल ऑफ प्लासी हुआ, बैटल ऑफ बक्सर हुआ, इसमें क्या हुआ कि डायरेक्ट मतलब अंग्रेज़ लड़ाई करने के मूड में आ गए थे कि हम जीतेंगे और हम कब्जा करेंगे और हम जो लोगों से क्या कर वसूल करेंगे, कर मतलब जो रेवेन्यू है वो लोगों से हम लोग इकट्ठा करेंगे तो अपना शासन चलाएंगे। तो जब ये बैटल ऑफ बक्सर जो नवाब लोग हार गए, फिर उसके बाद क्या हुआ कि ट्रीटी ऑफ उसकी इलाहाबाद हुई। तो ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद में इनको क्या हो गया, जो दीवानी राइट मिल गया था बंगाल, बिहार, उड़ीसा में। किसको? अंग्रेज़ों को। अब अंग्रेज़ों को दीवानी राइट मिल गया कि वो कर इकट्ठा कर सकते, तो वो मतलब वो एक रूलर की तरह बन गए। तो उन्होंने क्या किया कि अपने गवर्नर, जो गवर्नर्स थे अलग अलग जगह में उनके कंपनी के, अब उनको क्या एडमिनिस्ट्रेटिव बनाया। तो क्या हुआ कि गवर्नर जनरल, जो गवर्नर था उसको गवर्नर जनरल बना दिया गया बंगाल का, ठीक है। तो ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कब बनाया? जब रेगुलेटिंग एक्ट आया था, जो मैंने एक वीडियो में डाल रखा है, वो अगर नहीं आपको समझ में आ रहा है तो वो वीडियो पहले देखिए, ठीक है। तो जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 है उसमें क्या हुआ कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने। पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन बने? Warren hastings, ठीक है। Warren hastings पहले गवर्नर जनरल बने, ठीक है। यहाँ के बाद अब हम कहानी शुरू करते हैं आगे। कहानी कहानी में आपका चैप्टर हो जाएगा क्लियर और आंसर राइटिंग में आपको बहुत ही, जो मैंने अभी स्टोरी बताई है वो कोई भी क्वेश्चन आ जाता है ब्रिटिश इंडिया में, आपको सब्जेक्टिव पेपर है तो आप लिख सकते हो ये सब स्टोरी, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे first governor general of Bengal पे। कौन है? Warren hastings. कौन है? Warren hastings, ठीक है। ये कब से कब तक रहे? ये 1773 से 1785 तक। कब तक रहे? 1773 से 1785 तक Warren hastings रहे, ठीक है। ये तो मैं बता चुकी हूँ कि ये रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू बने थे गवर्नर जनरल। और इन्होंने क्या किया कि पहले क्या था, board of directors and court of control जो था, जो मैंने रेगुलेटिंग एक्ट में आपको एक्सप्लेन किया है, तो वो एक बार जाके देखिए तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो वो दोनों बॉडी को एबॉलिश, ड्यूअल सिस्टम एबॉलिश कर दिया इंडिया में, डबल शासन की। एक तो राजे लोग भी राज्य करते थे और अंग्रेज़ भी राज करते थे, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या चालू किया कि देखो अब अंग्रेजी डायरेक्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा में डायरेक्ट रूल करेंगे, ठीक है। इन्होंने क्या किया, बंगाल को जो बंगाल था उसको ऐसे डिवाइड कर दिया कि अलग अलग कई सारी डिस्ट्रिक्ट दे दी और हर डिस्ट्रिक्ट में कलेक्टर दे दिया। क्या दे दिया? एक कलेक्टर हर डिस्ट्रिक्ट में इन्होंने दे दिया। किसने? Warren hastings ने, ठीक है। और रिवेन्यू ऑफिसर मतलब जो भी ऑफिसर इंचार्ज बना दिए कि जो भी कर वगैरह इकट्ठा करेंगे, ठीक है। अब Warren hastings ने क्या काम किया और क्या किया? Warren hastings ने इंडिया का फर्स्ट सुप्रीम कोर्ट भी इस्टेब्लिश कराया, ठीक है। India's first Supreme Court in Calcutta, ठीक है। कहाँ पे करवाया? कलकत्ता में। इंडिया का पहला सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता में किसने, मतलब किसके टाइम पे बना? Warren hastings, तब governor general थे। और ये क्वेश्चन आएगा, इंडिया का पहला सुप्रीम कोर्ट कब कब बना? रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के तहत बना और कहाँ बना? कलकत्ता में, ठीक है, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, देखो ये Warren hastings के बारे में ये आपका सिलेबस होता है कि गवर्नर जनरल और गवर्नर जनरल के थ्रू आप हिस्ट्री भी जान रहे हो, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो एशियाटिक सोसाइटी थी वो इसके इनके टाइम पे बनी। एशियाटिक सोसाइटी, एशियाटिक सोसाइटी जो बंगाल की थी 1784 में, ठीक है। जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल 1784 में इनके टाइम पे बनी और किसने बनाई थी? विलियम जोन्स ने। किसने? विलियम जोन्स ने। विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी बनाई थी, 1784 में बनी थी और कहाँ बनी थी? बंगाल में, ठीक है। ये किसके टाइम पे हुआ था? Warren hastings के टाइम पे, ठीक है। अब इनके टाइम पे क्या हुआ कि गीता का जो गीता थी हमारी भगवत गीता, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ और किसके द्वारा हुआ? Charles Wilkins. First English translation, English translation, ठीक है। पहला इंग्लिश ट्रांसलेशन गीता का कब हुआ? जब Warren hastings governor general थे और किसने किया? चार्ल्स विल्किंस ने किया, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, दीवानी और फौजदारी अदालत हर डिस्ट्रिक्ट में है, दीवानी फौजदारी अदालत अदालत स्टार्ट की, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, रीडिफाइंड हिंदू और जो मुस्लिम्स थे उनके जो लॉज थे, मतलब हर धर्म के अपने अपने नियम कानून होते हैं, उनको मतलब दोबारा से डिफाइन किया, ठीक है। अब क्या हुआ कि इनके टाइम पे फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर हुआ। क्या हुआ? First Anglo एंग्लो मराठा वॉर हुआ, ठीक है। ये कब से कब तक? 1776 से 1782 तक चला, ठीक है। 1776 से 1782 तक चला है फर्स्ट एंग्लो मराठा। और ये कब बंद हुआ? ट्रीटी, ट्रीटी ऑफ सालबाई, ठीक है। ये काफ़ी क्वेश्चन में आती है, ट्रीटी ऑफ सालबाई कब हुई? ट्रीटी ऑफ सालबाई 1776, 1782 का जो फर्स्ट एंग्लो मराठा हुआ था उसके बाद ट्रीटी ऑफ सालबाई हुई थी। फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के बाद ये मैच द फॉलोइंग में आ जाता है, तो इसलिए याद रखिए। ट्रीटी ऑफ सालबाई कब हुई थी? फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के बाद। फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर कब हुई है? 1776 से 1782 तक हुआ, ठीक है। अब आता है इनके टाइम पे, Warren hastings के टाइम पे सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर हुआ, ठीक है। सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ, ठीक है। Second first Anglo Maratha war हुआ और सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ। सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर कब हुआ? 1780 से 84 तक, ठीक है, ठीक है। तो क्या हुआ, ये किससे वो होता है? Treaty of, treaty of Mangalore, treaty of Mangalore, ठीक है। ट्रीटी ऑफ मैंगलोर से ये हटा, ठीक है। अब इसके टाइम पे क्या हुआ? रोहिला वॉर। क्या हुआ? रोहिला वॉर। रोहिला वॉर कब हुआ? 1774 में, ठीक है। रोहिला वॉर कब हुआ? 1774 में, ठीक है। अब इनके टाइम पिट्स इंडिया एक्ट भी आया, पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। पिट्स इंडिया एक्ट कब आया? 1784 में। 1784 में इनके टाइम पे पिट्स इंडिया एक्ट भी आया, ठीक है। अब इन्हों-, इन्होंने क्या किया कि जो जमींदार थे उनको उनकी पावर से, जुडिशियल जो पावर थी उनसे डिप्राइव्ड कर दिया। और क्या किया कि जो मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड, रिकॉर्ड बनाना कंपलसरी कर दिया कि कोई भी चीज़ हो रही है उसका रिकॉर्ड्स भी बनने चाहिए, ठीक है। अब इनके अगेंस्ट क्या हुआ? इम्पीचमेंट हुआ। इम्पीचमेंट की स्पेलिंग देख लीजिए, आ सकती है कहीं भी। इम्पीचमेंट, इनके मतलब इनको मतलब, ए, हटाया जाने, क्यों? ब्राइब, मतलब टेकिंग ब्राइब, मतलब उनके अगेंस्ट जो करप्शन के थे उसके चार्जेस लगे थे, ठीक है, चार्जेस ऑफ ब्राइब, ठीक है। अब क्या हुआ कि ही एक्विटेड, मतलब उन्होंने फाइनली कि वो निर्दोष साबित किए गए, A C Q U I double T E D, ठीक है। लास्ट में वो निर्दोष साबित किए गए, ठीक है। अब आपने पढ़ लिया, अब हम पढ़ते हैं सेकंड वाला, कौन सा? Lord cornwallis. कौन? Lord cornwallis, Lord cornwallis थे तो 1786 में आए और 1793 तक रहे, ठीक है। अब इनके टाइम पे क्या करता है, ये पहले इंसान थे जिन्होंने लॉज को कॉडिफाई किया, ठीक है, और रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को, जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, जस्टिस न्याय का जो था एडमिनिस्ट्रेशन और जो पैसे का कर वगैरह का था, उन दोनों को अलग किया। और इन्होंने क्या किया, इजरेदारी, इजरेदारी सिस्टम शुरुआत की 1773 में। और प-, इनका सबसे मेन इम्पोर्टेंट काम क्या है, परमानेंट सेटलमेंट। इन्होंने परमानेंट सेटलमेंट मतलब 1793 में स्टार्ट किया, जिसमें ज़मींदार हैं उनको राइट किया कि आप कर इकट्ठा करो और उनको दो, और देखो वन इलेवेंथ ज़मींदार लेंगे और टेंथ इलेवेंथ पार्ट कौन लेगा, ब्रिटिश इंडिया। वो किसके टाइम पे था, Lord cornwallis के टाइम पे, ठीक है। अब देखिए इन्होंने क्या किया कि पोस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज, जो डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट की स्पेलिंग एक बार देख लीजिए, T I S T R I C T, ठीक है। जो डिस्ट्रिक्ट जज थे उनकी पोस्ट स्टार्ट की, ठीक है, कि हाँ हर डिस्ट्रिक्ट में एक जज होगा कि नहीं। और इनको क्या बोला जाता है, most important thing, father of, father of civil services, civil services in India, ठीक है, father of civil services in India इनको बोला जाता है। फिर इनके टाइम पे हुआ क्या हुआ, थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर। क्या हुआ, थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर, ठीक है, थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर। और फिर क्या हुआ, इसके बाद क्या हुई, ट्रीटी कौन सी हुई, ट्रीटी, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम, पट्टनम, ठीक है, treaty of Srirangapatnam third Anglo Mysore war के बाद हुई, ठीक है। और इन्होंने कई सारे पॉलिसी रिफॉर्म्स किए, ठीक है, police reform, sorry police reform किए, ठीक है, कई सारे पुलिस रिफॉर्म किए, ठीक है। पुलिस रिफॉर्म्स किसने किए, Lord cornwallis के, father of civil services in India कहा जाता है, ठीक है। परमानेंट सेटलमेंट के लिए काफ़ी पूछे जाते हैं, कुछ भी इनके रिलेटेड आता है। अब थर्ड नंबर कौन आते हैं, ये कौन है, ये बंगाल के जो गवर्नर जनरल्स बने उनकी ये लाइन है, ठीक है, Sir John Shore, Sir John Shore, ठीक है। सर जॉन शोर बस जो फर्स्ट, उम, परमानेंट सेटलमेंट में इन्होंने प्लानिंग की, बहुत मदद की। और जो चार्टर एक्ट पहला था 1793, तो उसमें इनका था। और बैटल ऑफ खालड़ा और निजाम जो सेवन-, फिर 1759 में हुआ निजाम और मराठा के। सबसे main thing sir John Shore ने क्या किया था, परमानेंट सेटलमेंट में प्लानिंग का काम किया था, ठीक है।
अब आते हैं फोर्थ वन पे, लॉर्ड वेलेस्ली, ठीक है। ये कब से कब आए? 1798 से 1803 तक, ठीक है, लॉर्ड वेलेस्ली। अब लॉर्ड वेलेस्ली का सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है? इन्होंने सब्सिडरी अलायंस, अलायंस, ठीक है, सब्सिडरी अलायंस करवाई थी, ठीक है। अब इस टाइम पे क्या हुआ, इनके टाइम पे फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर हुआ, ठीक है, फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर हुआ। कब हुआ? इन 1799 में। कब हुआ? 1799 में। इसके, इसमें क्या हुआ कि टीपू सुल्तान मर गया, टीपू सुल्तान डाइड हो गया, ठीक है, टीपू सुल्तान मर गया और सब्सिडरी ट्रीटी किसके साथ हुई? निज़ाम ऑफ हैदराबाद के बाद। और फिर सेकंड एंग्लो मराठा वॉर भी इस टाइम पे हुआ। और इन्होंने क्या किया, लॉर्ड वेलेस्ली ने फोर्ट विलियम कॉलेज जो है, फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता, कलकत्ता में इन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज भी खुलवाया, ठीक है। और इनको लॉर्ड विलियम को क्या, लॉर्ड वेलेस्ली को क्या बोला जाता था? टाइगर, ठीक है, एज बंगाल टाइगर, ठीक है, बंगाल के टाइगर बोले जाते थे, ठीक है, बंगाल टाइगर, ठीक है। फिर इसके बाद इनको क्या, सेंसरशिप प्रेस एक्ट, ठीक है, जो, अ, उन्होंने लाया था, जो प्रेस एक्ट कब लाए थे? प्रेस एक्ट ये आ जाता है कि प्रेस एक्ट कब आया था, कौन पहले आया कौन आगे आया, इस पे आ जाता है प्रेस एक्ट 1799 में, ठीक है। अब फिफ्थ नंबर पे आते हैं Sir George Barlow, ठीक है। ये सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर इनके टाइम पे एंड हुआ, ठीक है। बस सिक्स आ जाते हैं Lord Minto one, Lord Minto one, ठीक है। Lord Minto one eighteen hundred three seven से 1813, ठीक है। अब क्या है, चार्टर एक्ट ऑफ 1813 आपको बता दिया है, इनके टाइम पे वही हुआ था, चार्टर एक्ट ऑफ 1813। क्या हुआ था? चार्टर एक्ट ऑफ 1813। इसमें क्या हुआ चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में कि इंडिया की, इंडिया का जो ट्रेडिंग था ईस्ट इंडिया कंपनी से वो ख़त्म कर दिया गया था। सिर्फ चाय का व्यापार, व्यापार और चाइना के साथ व्यापार था, और 1 लाख रुपए इंडिया की एजुकेशन पे खर्च करने के लिए आए थे। और क्रिश्चियन मिशनरी को बोला गया था कि आप अपना जो धर्म है उसका प्रचार प्रसार कर सकते हो इंडिया में, ठीक है। अब और क्या हुआ Lord minto 1 के टाइम पे, और treaty of Amritsar, treaty of Treaty of Amritsar कब हुई थी? 1809 में, ठीक है। 1809 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन हुई थी, ठीक है। अब क्या हुआ सेवेंथ में Lord Hastings, ठीक है, Lord Hastings के टाइम पे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, एंग्लो नेपाल वॉर हुआ, ठीक है, एंग्लो नेपाल वॉर, ठीक है, वो 1813 से 1823 तक चला, ठीक है। ये क्या थे कि टोटल सात थे गवर्नर जनरल बंगाल के, कितने बने हैं? सात गवर्नर जनरल। कभी भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, आप लोगों को समझ आया होगा। इससे क्या है कि आप गवर्नर जनरल भी पढ़ रहे हो और हिस्ट्री के जो बहुत ही इम्पोर्टेंट किस किस वो वॉर के बाद कौन सी ट्रीटी है वो भी पढ़ रहे हो। और एक दो बार वीडियो देखिए, आपको लर्न हो जाएगा और आप पेपर में अच्छा लिख पाएंगे। कोई ssc वगैरह जिसकी तैयारी कर रहे हैं उसके लिए हेल्पफुल है, और जो कॉलेज का सिलेबस है उनके लिए भी हेल्पफुल है। वो तो आप वीडियो देख के जाइए, जब आपका पेपर अच्छा जाएगा तब आप इसमें कमेंट बॉक्स में लिखिए कि हाँ यहाँ से क्वेश्चन बना था, ठीक है। Thank you, welcome.